पांच ऐसे रीजन जिनकी वजह से मैं मानता हूं कि आपको आज ही DaVinci Resolve में शिफ्ट हो जाना चाहिए। आप अगर एडिटिंग नहीं करते हैं, स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, तो आपको डाविंची से ही स्टार्ट करनी चाहिए, या फिर किसी और सॉफ्टवेयर से, या फिर किसी और सॉफ्टवेयर में हो तो उसमें रुकना चाहिए, या फिर स्विच कर लेना चाहिए। इस वीडियो के बाद आप प्रॉपर डिसीजन बना पाओगे। इसमें टोटल पांच पॉइंट बताऊंगा। जो चौथा और पांचवा नंबर का पॉइंट है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मेक श्योर आप वो पॉइंट्स जरूर ध्यान में दें, क्योंकि वो आपके एडिटिंग बिजनेस को रन करने के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Ajay K Meena, मैं एक सिनेमेटोग्राफर, डायरेक्टर एंड एडिटर हूँ। तो जो सबसे पहला रीजन है वो है प्राइस। वैसे तो हम इंडियंस को इस बात से कुछ खास फर्क नहीं पड़ता, बट फिर भी अगर आप जेन्युइनली प्राइस की बात करें तो DaVinci Resolve फ्री है, 95% फीचर्स फ्री हैं। अगर कौन से फीचर्स फ्री हैं, कौन से फीचर नहीं फ्री हैं, ये पता करना है तो मैंने ये वाला वीडियो बनाया है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगी, वहां जाके आप देख सकते हो। बाकी अगर स्टूडियो वर्जन की बात करूं तो वो भी लगभग थर्टी टू थाउजेंड में आ रहा है अभी, और जिसके साथ आप एक स्पीड एडिटर वाला कीबोर्ड जो होता है छोटा वाला, वो भी आपको फ्री मिल सकता है। तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो दस पंद्रह हज़ार रुपये का पड़ रहा है आपके DaVinci Resolve. और ये वन टाइम पेमेंट है, इसके टूल्स इतने सारे हैं कि आपको कोई प्लगइन बाहर से परचेज करने की खास जरूरत पड़ने वाली नहीं है। डी नॉइज जैसे प्लगइन हो गया, color grading के लिए जो टूल्स हो गए, वो सब इनबिल्ट अवेलेबल हैं। डाविंची की सबसे अच्छी बात ये रहती है कि इनबिल्ट अवेलेबल करवाता है हर चीज़। तो प्राइस आपको एक बार देनी है, लाइफ टाइम काम में लेना है, तीन डिवाइसेज में काम में ले सकते हो। स्पीड एडिटर इसके साथ फ्री मिल जाता है आपको, पर उसके लिए तरीका ये है कि आपको स्पीड एडिटर बाय करना पड़ेगा, उसके साथ डाविंची फ्री मिलता है, ना कि डाविंची के साथ स्पीड एडिटर। तो कल को डाविंची ले लो और फिर मेरे को बोलो स्पीड एडिटर नहीं है इसके साथ, ऐसा नहीं हो। तो बेसिकली फ्री है। बाकी जितने भी सॉफ्टवेयर हैं वो इससे महंगे हैं, और प्रीमियर तो मंथली चार्ज करता है, तो वो तो बहुत ही ज़्यादा महंगा है। सेकंड चीज़ है एडवांस टूल्स, जो मैंने पहले पॉइंट में कवर किया वो मैं यहाँ पे एग्जैजरेट करना चाहूंगा कि DaVinci Resolve के अंदर हर एक चीज के अंदर बहुत ही एडवांस लेवल के टूल है। अगर आप color grading की बात करोगे तो वो भी है एडवांस, फेयर लाइट की बात करोगे जो कि ऑडियो से रिगार्डिंग है वो एडवांस है, फ्यूजन जो आफ्टर इफेक्ट्स वाला काम है वो एडवांस है। अगर मैं color grading, क्योंकि स्पेशली मैं color grading में ज्यादा एक्सपर्ट हूँ, तो मैं बताना चाहता हूँ कि कलर ओवरपेड जैसा फीचर है जो कि किसी और सॉफ्टवेयर ने सोचा ही नहीं होगा, उसके अंदर आप बहुत ही मैजिकली चीजों को एडिट कर सकते हो, कलर ग्रेड कर सकते हो, तो वो फीचर इसके अंदर है। डी नॉइज, अगर हम प्रीमियर में काम करते हैं, हमें नीट वीडियो जैसा प्लगइन बाय करना पड़ता है, फिर उसका जुगाड़ करना पड़ता है, तो वो प्लगइन इसके अंदर प्रॉपर तरीके से फ्री है और वो नीट वीडियो से भी कई गुना बेहतर तरीके से काम करता है। अगर आपको सुपर स्लो मोशन बनाना है, जैसे ट्वेंटी फोर एफपीएस को टू फोर्टी एफपीएस तक कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए भी स्पीड वॉर्प जैसे फीचर है जिनकी मदद से आप स्मूथली कर पाओगे। सुपर स्केल जैसे फीचर हैं जो कि आपकी लो क्वालिटी फुटेज को हाई क्वालिटी में कन्वर्ट कर पाएंगे। मैजिक मास्क जैसी चीजें हैं जो कि आप हर एक चीज को प्रॉपर तरीके से मास्क कर पाओगे, उस पर काम कर पाओगे। ट्रैकिंग टूल्स है इतने अच्छे, तो इतने एडवांस टूल्स हैं जिनको मैं एक वीडियो में तो बता ही नहीं सकता। वो सबसे बड़ा आपके लिए एक प्लस पॉइंट हो जाता है, क्योंकि आपको कहीं भी और नहीं जाना टूल्स के लिए, सारे इनबिल्ट DaVinci Resolve के अंदर आपको अवेलेबल मिलने वाले हैं। थर्ड पॉइंट की बात करूं तो वो है मोर रिलायबल। देखो, आप अगर प्रीमियर प्रो ने काम में लिया है तो आपको उसकी क्रैश की कहानी आपको हजारों बार आपने सुनी होगी, ठीक है। उसके अंदर आपको हर time control S control S press करके सेव करना पड़ता था, डाविंची में वो फीचर ऑटो सेव के नाम से है। बैकअप्स बन जाते हैं ऑटोमेटिकली, आपको कोई दिक्कत नहीं आती। अगर आपका पीसी क्रैश भी हो गया, आपको कुछ भी दिक्कत आ गई तो आपका प्रोजेक्ट वहीं के वहीं आपको मिल जाएगा जब भी आप वापस DaVinci Resolve ओपन करोगे। पीसी को प्रॉपर तरीके से यूज करता है। प्रीमियर प्रो है वो जीपीयू को काम में नहीं लेता, सिर्फ आपके सीपीयू पे काम करता रहता है। डाविंची में ऐसा नहीं है, डाविंची दोनों को प्रॉपर तरीके से काम में लेता है, क्रैश बहुत कम होता है। तो ये मोर रिलायबल है, मोर फास्ट है, मोर इफिशियंट है, आपको ज्यादा बेहतर तरीके से काम कर पाता है। चौथा जो पॉइंट है वो है कंटिन्यूस अपग्रेड्स। देखो DaVinci Resolve 16 जब लॉन्च हुआ था ना तो वो इतना एडवांस नहीं था, बट इन्होंने ऐसा नहीं है कि वहां रुक गए, इन्होंने 17 लाए, 18 लाए, अभी 18.5 के अंदर भी बहुत सारे फीचर्स आ गए हैं। जैसे रीलाइट जो फीचर है, आपके वीडियो में लाइटिंग अगर आपको करनी है तो आप एडिट के अंदर प्रॉपर थ्री तरीके से मैप बनेगा और उस मैप के थ्रू लाइटिंग होगी, नहीं कि ऐसे कि बस आपने इधर रेड कलर की कोई लाइट डाल दी तो वो पूरे पे रेड फैल गया एक साइड। नहीं, अगर आपने इधर रेड लगाया तो वो प्रॉपर तरीके से गेस करेगा कि अगर यहाँ लाइट लगी है तो इधर शेडो होनी चाहिए और वो उस तरीके से लाइट लगा। तो ऐसे थ्री डी ए आई वाले टूल्स हैं। सुपर स्केल वाला जो फीचर बताया वो भी अभी 18.5 के अंदर आया है। वॉइस आइसोलेशन का फीचर 18.1 के अंदर आया था। बाकी थ्री डी मैप वगैरह, आपको अगर बैकग्राउंड को ब्लर करना है तो आप एक वीडियो का थ्री डी मैप बना सकते हो कि आपका सामने जो बैठा है वो बैकग्राउंड ब्लर है तो उसको ही ज्यादा ब्लर करना है तो प्रॉपर थ्री डी मैप के थ्रू ये चीजें की जा सकती है। तो बहुत ही एडवांस टूल्स है जो हर एक दिन अपग्रेड हो रहे हैं, ऐसा नहीं कि आगे रुक गए। मैं मानता हूँ कि प्रीमियर प्रो के भी अपग्रेड्स आ रहे हैं, बट वो अपग्रेड कुछ ऐसे जैसे टिकटॉक वीडियो के लिए, रील्स के लिए, या जो यूट्यूबर्स है ना सिर्फ उन लोगों के लिए सीमित है। बट DaVinci Resolve वहीं पे ऐसे अपग्रेड्स लाता है जो कि हाई एंड जो प्रोफेशनल जो लोग हैं, चाहे वो हॉलीवुड मूवीज बनाने वाले हों, उन तक के काम आएंगे वो फीचर्स, ऐसे वाले फीचर्स हैं और जो कि आपको सिर्फ एक बार प्राइस करने पे लाइफ टाइम मिलने वाले हैं। तो मुझे इससे खूबसूरत बात कोई लगती नहीं है कि यार इसके बाद भी अगर हम इतने सारे टूल्स होने के बाद भी, इतने सारे अपडेट्स टाइम पे आने के बाद भी अगर हम आज भी प्रीमियर प्रो पे ही पड़े हैं, एफसीपी जिसने अभी तक तीन साल से अपना अपग्रेड ही नहीं लाया, 2011 में जो सॉफ्टवेयर लॉन्च हुआ था वो हम अगर काम में ले रहे हैं तो फिर शायद हमें आगे बढ़ना नहीं है, फिर ये रीजन हो सकता है। अब बात करते हैं फिफ्थ रीजन की, जो कि है ट्रेंड। बेसिकली अगर आप देखा जाए तो आईफोन दुनिया क्यों लेती है? क्योंकि उसका ट्रेंड है, उसका लोगों को एक शौक है, उसका एक स्टैंडर्ड है कि भाई आईफोन जिसके पास है, एप्पल का लोगो जिसके पास दिखेगा मतलब वो इंसान रिच है, ठीक है, ऐसा एक इमेज है उसकी। सेम वैसी चीज होती है इंडियन मार्केट कैसा है कि अगर आप कोई नई चीज, कोई यूनिक चीज, कोई बड़ी चीज अगर आप किसी को दिखाते हो तो उनको लगता है कि यार ये तो बहुत अल्ट्रा प्रोफेशनल लेवल की चीज है। तो अगर आपको DaVinci Resolve प्रॉपर तरीके से आता भी नहीं, हम हम ये चीज नोटिस करते हैं जब मार्केट में क्लाइंट को बोलते हैं, वो बोलते हैं आप कौन से सॉफ्टवेयर में एडिट करोगे, तो हम प्रॉपर तरीके से सिस्टम से बोलते हैं कि sir we edit in DaVinci Resolve. तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता राजस्थान में कि DaVinci Resolve कौन सा सॉफ्टवेयर है, प्रीमियर प्रो ऐप से भी सबने सुना हुआ होता है। तो DaVinci Resolve कौन सा सॉफ्टवेयर है, तो हम थोड़ी सी फेंक देते हैं। फेंकते क्या है एक्चुअल में जो सच है कि DaVinci Resolve सर एक एडवांस सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर हॉलीवुड मूवीज एडिट होती हैं, ग्रेड होती हैं। तो बोलते कौन सी मूवीज, तो मैं बताता हूँ कि एवेटार जो कि पहली फिल्म थी जो DaVinci Resolve के अंदर एडिट हुई थी, उसके बाद में अभी एवेटार 2 भी उसके अंदर ग्रेड हुई है। आप गेम ऑफ थ्रोन्स का जो पूरा सीजन है वो DaVinci Resolve के अंदर ग्रेड हुआ है। अगर आप डेडपुल मूवी की बात करोगे वो एडिट एंड ग्रेड हुई है। बाकी जितने भी आप ला ला लैंड हो गया, जितनी भी अच्छी अच्छी फिल्में आप देखोगे वो सिर्फ DaVinci Resolve के अंदर एडिट और ग्रेड हुई हैं। तो ये आप चीज़ जब मार्केट में बताते हो ना तो आप एक स्टैंड आउट कर जाते हो मार्केट के अंदर, आप एक डिफरेंस क्रिएट कर देते हो आपके और दूसरे बंदे में जो तीन हज़ार रुपये ले रहा है और आप अगर यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये मांग रहे हो तो आपके और उसके बीच में एक डिफरेंस है, और वो डिफरेंस सिर्फ एक सॉफ्टवेयर का है, बट उससे आप अपने क्लाइंट को गैदर कर सकते हो, कैच कर सकते हो। ये बहुत प्रॉपर तरीके से काम करता है, मैं गारंटी देता हूँ इस चीज़ की। I think आपको इस वीडियो से क्लियर हो गया होगा कि DaVinci Resolve से क्यों स्विच होना चाहिए। अगर स्विच होना चाहते हो तो हमने एक course बनाया DaVinci Resolve के ऊपर, decoding DaVinci Resolve beginner to beyond. उस course को आप बाय कर सकते हो। अगर बाय करने से पहले कंफ्यूजन है कि course कैसा होगा क्या होगा, तो एक webinar की लिंक मैंने दी है, उस webinar के अंदर आप सारी चीज़ें पता कर पाओगे कि इस course के अंदर क्या-क्या मिलने वाला है आपको। अगर आपको अच्छा लगता है then आप course को बाय कर सकते हो। बाकी अगर आप यूट्यूब से सीखना चाहते हो तो मेरे ट्यूटोरियल्स अवेलेबल हैं आपके लिए, आप आराम से सीखिए, कोशिश कीजिए, मेहनत कीजिए। बाकी वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए thank you so much. अगर यहाँ तक आ गए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना कौन से टॉपिक की वीडियो चाहिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो मुझे। बाकी ऐसे ही वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much दोस्तों, have a nice day.